हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे पके हुए केले से बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट बर्फ़ी की रेसिपी। आई होप आपको पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है एक कप गुड़। गुड़ को कद्दूकस कर लिया है। अब इसको एक बॉल में डाल लेते हैं और इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी में अच्छे से गुड़ को चम्मच से चलाते हुए घोल लेंगे। तो बहुत ही आराम से कम समय में ये अच्छे से घुल जाता है पानी में। तो ये देखिए गुड़ सारा अच्छे से पानी में घुल गया है। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। तो इसको एक तरफ़ रख देते हैं। अब यहाँ पे लिया है तीन पके हुए केले। ये ज़्यादा पके हुए हैं तो ऐसे केले ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं, लेकिन कोई इसे खाना पसंद नहीं करता है तो इसके हम बर्फ़ी बनाएँगे। केले को अच्छे से छील लेते हैं और इसके छिलके को उतारने के बाद अब हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो यहाँ पे सारे केले को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लेने के बाद अब हम एक फॉर्क की मदद से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। फॉर्क से बहुत ही आसानी से और अच्छे से मैश हो जाता है। आप चाहे तो इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं केले को। तो इस तरह से सारे केले के टुकड़ों को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो चलिए अब हम इनकी बर्फ़ी बना के तैयार करते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून घी। घी को अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे और जब घी मेल्ट हो जाएगा अच्छे से गर्म होके तो इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे पाँच से छः काजू और बादाम और थोड़े से पिस्ता हमने डाले हैं। इनको अच्छे से लो फ्लेम पर घी में भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो अब ये ड्राई फ्रूट्स अच्छे से भुन चुके हैं तो इनको निकाल लेते हैं। जब ये ड्राई फ्रूट्स थोड़े ठंडे हो जाएँ तो इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब यहाँ पे कढ़ाई में डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा। आटा को घी में भून लेना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे इस समय और पाँच से छः मिनट तक आटे को अच्छे से भून लेंगे। जैसे जैसे आटा भुनता जाएगा, इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाएगी और आटे का कच्चापन दूर हो जाएगा, इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको लगातार चलाते रहेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर हल्का सा चेंज होने लग रहा है। आटे में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब ये आटा हमने पाँच से छः मिनट तक भून के तैयार कर लिया है, ये देखिए। और बहुत ही अच्छे से भून चुका है ये गेहूँ का आटा। थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन बहुत ही अच्छे से भून के तैयार हो जाता है। आटा भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे मैश किया हुआ केला और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे आधा टेबल स्पून इलायची का पाउडर। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस समय गैस का फ्लेम लो रखें। लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। केले को अच्छे से आटा में मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रख लेंगे। और इस तरह से ये देखिए हमने यहाँ पे सबको मिक्स कर लिया है। अब इसमें ऐड कर देते हैं दो टेबल स्पून घी और इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक हम इसको भुनेंगे। तो पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से हमने इसको भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करते हैं ड्राई फ्रूट्स और साथ ही गुड़ का पानी जो हमने पहले बना के रखा था वो भी इसमें ऐड कर लेंगे और लगातार चलाते हुए इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए भुनेंगे। तो जैसे जैसे इसको मिक्स करते रहेंगे और ये अच्छे से भुनते जाएँगे तो इसका टेक्सचर चेंज हो जाएगा और ये डो जैसा बनने लग जाएगा। तो ये देखिए, हमने इसको तीन से चार मिनट तक लगातार चलाते हुए भुना है। अब ये पैन छोड़ रहा है और डो जैसा बन गया है। तो अब हम इसको जमाएँगे। तो जमने के लिए हमने यहाँ पर एक ट्रे में बटर पेपर लगा लिया है और सारा डो इसमें डाल के अच्छे से स्पैचुला से दबाते हुए इसको पूरे में सेट कर लेंगे। और अब हम इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये बर्फ़ी अच्छे से जम के तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आधे से पौन घंटे में ही ये अच्छे से ठंडा होके जम के तैयार हो गया है। तो अब हम इसको कट करते हैं। तो आप अपने पसंद के शेप में इसको कट कर ले। मैं इसको स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। बहुत ही अच्छे से सेट हुआ है ये और कितना सॉफ्ट है, आप देख रहे हैं कितने अच्छे से कट रहा है, एकदम मुलायम है। तो इस तरह से केले की बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। मैं आपको एक नज़दीक से दिखाती हूँ, आप इसका टेक्सचर देखिए। बहुत ही बढ़िया, स्वादिष्ट और सॉफ्ट बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।